डिटेल एक साजिश है, ये पीड़िता के भाई संदीप का कहना है। कॉल डिटेल एसआईटी की जांच का हिस्सा नहीं है, केवल पुलिस कार्रवाई पर जांच हो रही है, एसआईटी ने क्लियर कर दिया है। पंचायतों से डर लग रहा है, पिता ने कहा है जो पंचायतें हो रही है। गुड़िया के गुनहगार चक्रव्यूह रच रहे हैं और कुछ लोग उनका साथ दे रहे हैं। पुलिस की मौजूदगी में अनहोनी की आशंका है, ये पिता ने कहा है। लेकिन पिता ने यह भी कहा है कि उन्हें प्रशासन पर यकीन है। यह भी कहा है ऑन एयर कैमरे के सामने कि उम्मीद हमको उन्हीं से है, प्रशासन से है। लेकिन इस बात की भी आशंका है कि पुलिस की मौजूदगी में भी कुछ अनहोनी हो सकती है। हालांकि पूरे घर को सीसीटीवी कैमरों से लैस कर दिया गया है, अंदर पुलिस, बाहर पुलिस, पुलिस तैनात है।
सरकार भले ही इत्तेफाक ना रखे, लेकिन दबंग ठाकुरों के गांव में गुड़िया के परिवार की हालत दांतों के बीच जीभ जैसी है। हालातों ने बेटी छीन ली और गांव के ठाकुरों और UTTAR PRADESH की सरकार से परिवार की सीधी सीधी रंजिश ठान दी है। गांव में रोटी रोजगार के साधन खत्म हैं और मुकदमेबाजी के बीच गांव में रहना परिवार के लिए नामुमकिन होगा। इसलिए अब परिवार इस गांव से पलायन करने की ठान चुका है। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, Bharat Samachar, बूलगढ़ी गांव, Hathras.
नरेंद्र, कॉल डिटेल एक साजिश है और अब तो यहां भी कुछ लोग कह रहे हैं इस चक्रव्यूह में फंसाने के लिए कि पीड़िता का भाई भी इसमें आरोपी हो सकता है।
देखिए, तमाम तरह के आरोप जो पीड़ित परिवार है उसके ऊपर लगाए जा रहे हैं। जो पीड़िता है, जो इस संसार से जा चुकी है, उसका कैरेक्टर एसेसिनेशन किया जा रहा है। आप समझ सकते हैं कि जो नीचता की पराकाष्ठा है वो यहाँ तक पहुंच चुकी है कि सत्तारूढ़ पार्टी का एक प्रवक्ता सीडीआर जो कॉल डिटेल है उसको वायरल कर रहा है और वो अलग-अलग चैनलों के माध्यम से उसको मीडिया में चलाया जा रहा है। परिवार का ये कहना है कि उसके खिलाफ ये साजिश रची जा रही है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर और Bharat Samachar की मुहिम के बाद जो सिक्योरिटी मुहैया कराई गई है, जो सीसीटीवी कैमरे यहाँ पर लगवाए गए हैं, वो अलग बात है, लेकिन परिवार को किसी तरह दबाव में लेने की कोशिश की जा रही है। एक अक्टूबर को हाईकोर्ट ने जो संज्ञान लिया था, स्वतः संज्ञान लिया था, उसकी सुनवाई बारह अक्टूबर को होनी है। उसके पहले ही पहले परिवार को दबाव में लेने की कोशिश की जा रही है, साजिशें रची जा रही हैं और उसके लिए नीचता की पराकाष्ठा यह है कि जो पीड़ित परिवार है उसको निशाना बनाया जा रहा है, जो मृतका है उसको निशाना बनाया जा रहा है, जो पीड़ित और आरोपी है उसके बीच संबंध होने की जो एक तरह से कहें कि पुष्टि है, वो उस तरह की खबरें वायरल की जा रही हैं। तो समझ सकते हैं कि जो पीछे की ताकतें हैं वो कोई मौका नहीं छोड़ रही हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों पीड़ित परिवार के पक्ष में खड़े हैं और उन्हें इंसाफ देने के लिए आश्वस्त कर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो हरकतें हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। पहले पुलिस प्रशासन का जुल्म, सरकार का।
नरेंद्र बने रहिए हमारे साथ। एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है Bharat Samachar के पास, एक और अहम खबर है। गुड़िया।